नमस्कार दोस्तों, क्या आप भी उन लोगों में से हैं जो या तो कोई पुरानी बुरी आदत छोड़ना चाहते हैं या फिर कोई नई ऐसी अच्छी आदत अपनाना चाहते हैं जो आपको जीवन में काम दे? क्या आप भी उन लोगों में से हैं जो व्यायाम शुरू करना चाहते हैं या चॉकलेट्स जैसी चीज़ें छोड़ना चाहते हैं परंतु छोड़ नहीं पा रहे हैं? तो ये बुक समरी आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट रहने वाली है। वीडियो को अंत तक देखिएगा। आज हम बात करने वाले हैं Atomic Habbits नाम की बुक के बारे में, जिसके लेखक हैं James Clear. स्मोकिंग छोड़ना चाहते हैं, बॉडी बिल्डिंग भी करना चाहते हैं, चॉकलेट्स भी नहीं खाना चाहते और अच्छी आदतें भी पालना चाहते हैं, परंतु इन सब चीज़ों को सोचने के बाद भी हम लोग ये अपने जीवन में ढाल नहीं पाते। तो ऐसा इस बुक में क्या है जो हमारी मदद कर सकता है, वो जानने के लिए हम आज इस बुक की समरी को देखेंगे। कुछ मेन बातें जो आज हम वीडियो में जानने वाले हैं वो ये है कि आदतें बनती कैसे हैं। Cue, craving, response and rewards. अच्छी आदतें बनाने का फॉर्मूला क्या होता है? Obvious, attractive, easy and satisfying. लंबे समय तक एक हैबिट को हमें कैसे जारी रखना है इस बारे में कि उसका समय और उसका स्थान किस तत्वाधान में हम उस हैबिट को जारी रखना चाहेंगे। छोटी-छोटी आदतों से शुरू करके और उसका जब एक बड़ा कंपाउंड इफेक्ट निकल के आता है, ऐसी हैबिट्स जो हमारी आइडेंटिटी तक बदल दें, हमारे एनवायरनमेंट की चीज़ें कैसे मैटर करती हैं, हम सेल्फ कंट्रोल कैसे लेकर आ सकते हैं, हमारे परिवार, हमारे दोस्त, उन सब का क्या रोल होता है। बेशक हम धीरे-धीरे चलें परंतु कंसिस्टेंटली चलें, लेकिन हमेशा हमेशा आगे चलते रहें, ये हम इस बुक की समरी से जानेंगे। The law of least effort, कम मेहनत का तरीका ढूंढना, काम जल्दी निपटाना, टू मिनट रूल। तो ऐसी कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बातें इस बुक के अंदर की गई हैं जिनके बारे में आज हम इस समरी के अंदर बात करेंगे। तो जो Atomic Habbits book है उसके अंदर सबसे पहली जिस चीज़ की चर्चा आती है वो है कि आदतें बनती कैसे हैं। इसके तीन प्लस वन फोर स्टेजेस होते हैं, cue, craving, response and the last one is reward. तो क्यू क्या है? क्यू का मतलब सिग्नल। सबसे पहले हमें बाहर से एक सिग्नल मिलता है कि हाँ, हमें यार ये वाला काम छोड़ना है, हम लोगों को ये अच्छी आदत अपनानी है, जैसे सुबह जल्दी उठना है ताकि बहुत प्रोडक्टिव दिन निकले, ये पर्टिकुलर चीज़ें करनी छोड़ देनी है ताकि हमारे दिन पर बुरा असर ना पड़े। तो ये हुआ एक सिग्नल जो बाहर से मिलता है, कहीं से भी किसी भी तरह सिग्नल हमें मिल सकता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्रेविंग। सिग्नल मिलने के बाद आप में जब भी उस चीज़ को करने की लालसा उठती है, इच्छा आती है, आपके अंदर से एक ऐसे भाव आता है कि यार इतना दिन हो गया नहीं किया, अब कर लेते हैं, या इतने दिन से कर रहे हैं अब छोड़ देते हैं, तो वो होती है क्रेविंग, ठीक है। नेक्स्ट होता है रिस्पॉन्स, कि ऐसी क्रेविंग आने के पश्चात आप उसको कैसे हैंडल कर रहे हैं, उसको रिवर्ट किस प्रकार कर रहे हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपको आप एक चेन स्मोकर हैं, ठीक है, और आपने बहुत दिन तक, दो हफ्ते तक आपने स्मोकिंग नहीं की, एंड एक दिन बस हद हो गई यार अब बहुत दिन नहीं पी, एक दिन पी लेता हूँ फिर दो हफ्ते छोड़ दूंगा, तो वो रिस्पॉन्स भी हो सकता है। एक ये रिस्पॉन्स भी हो सकता है कि आप धीरे धीरे चेन स्मोकर हैं, दस पी, फिर एक दिन नौ कर दी, फिर आठ कर दी, फिर सात कर दी, एंड धीरे धीरे आपने छोड़ दी, और कुछ ऐसा टाइम आया, एक साल बीत गया, आपने पी ही नहीं, ना आपको उस चीज़ की इच्छा की जागृति हुई, लेकिन किसी दिन हुई भी तो आपने टाल दिया। Depends on person to person. Next आता है रिवॉर्ड, कि किस तरह का हमने उसको रिस्पॉन्स दिया, और रिस्पॉन्स अगर हमने अच्छा काम किया तो उसका हमने रिवॉर्ड के रूप में रिस्पॉन्स दिया। रिस्पॉन्स देने के बाद आपका दिमाग आपको खुशी और प्लेजर का इनाम या रिवॉर्ड देता है। ये तो हमारे इंटरनल जो भाव हम फील करते हैं वो हो गए। और भी तरीके के रिस्पॉन्स हम किस प्रकार से देते हैं जिससे हमें मोटिवेशन मिलती रहे वो कार्य करते रहने की, ठीक है। लेखक ऐसा कहते हैं कि अगर आपकी कोई बुरी आदत है जिसे आपको छोड़ना है तो स्टेज वन में ही संभल जाए। जैसे आपको स्मोकिंग का पोस्टर दिखे तो उसकी ओर देखें ही नहीं, ठीक है, बल्कि जॉगिंग करते हुए वहाँ से निकल जाएं। या आपने एक दिन देख लिया, दूसरे दिन आपको पता है कि उधर से ही आएगा, या तो रास्ता बदल लीजिए या उस तरफ देखिए ही मत, ठीक है। कुछ भी आप ऐसा कीजिए जिससे आप ऐसी चीज़ों को इग्नोर करें जिससे आपको वो सिग्नल मिले, ठीक है। तो आप इसी स्टेज पे अगर बंद कर देंगे तो बाकी तीन स्टेजेस आएंगे ही नहीं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि अच्छी आदतें बनाने का क्या एक रूट फॉर्मूला हो सकता है। उसमें भी चार स्टेप्स हैं। पहला है ऑब्वियस, फिर अट्रैक्टिव, फिर इजी और फिर सेटिस्फाइंग। तो ऑब्वियस का मतलब होता है क्लैरिटी, मतलब स्पष्ट, ऑब्वियस, ठीक है। तो जो भी अच्छी आदत हम बनाना चाहते हैं उसको आप एक एम से एम के रूप में सेट कर लीजिए, गोल बना लीजिए कि बस ये आदत हमें बनानी है और ये ऐसे ऐसे करके कार्य करना है, ठीक है। जैसे हम रोज़ डायरी लिखने का एक नियम बनाना चाहते हैं कि रोज़ सोने से पहले डायरी लिखेंगे, दिन में क्या क्या किया वो सब लिखेंगे। तो आपने एक बिगनर हैं तो आप टारगेट रख लीजिए कि मतलब इतने वर्ड्स मेरे को आज आज मुझे दस सेंटेंसेस लिख के ही सोना है, ठीक है। अगर आप अपने दिमाग को एक टारगेट देते रहेंगे तो मतलब उसका एक कंक्लूजन, एक फ्रूटफुल आपको इफ़ेक्ट मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद लेकिन आप ऐसा भी सोच सकते हैं कि अगर मैं ये करता रहूँ तो शायद मुझे इससे ये प्राप्त हो, ये करूँ तो उससे वो प्राप्त हो। लेकिन आप अपने ब्रेन को एक क्लियर गोल दीजिए कि आज अगर मैं दस लाइंस लिख रहा हूँ, दस दिन तक और मैं दस लाइंस लिखूँगा तो मेरी एक ट्रैक रिकॉर्ड आना शुरू हो जाएगा कि मैंने रोज़ रोज़ क्या किया। उससे नेक्स्ट फ़ायदा क्या होगा कि अगर दस दिन हम लोगों ने दस दस लाइनें लिखी, दस दिन अपनी हैबिट्स को ऑब्जर्व किया, तो शायद ऐसी चीज़ें जो सकारात्मक हैं वो हमें जीवन में अग्रसर होने के लिए मोटिवेशन दे। ऐसी चीज़ें जो नकारात्मक हैं वो हम अपनी लाइफ से डिस्कार्ड कर सकें, ठीक है। नेक्स्ट आता है अट्रैक्टिव। कोई भी गोल को अट्रैक्टिव बनाइए। हम उन्हीं चीज़ों को खाते हैं which please our eyes, what looks good we think taste good, ठीक है। हम व्हाट जो दिखता है वही बिकता है। ऐसी कहावतों से अगर हम अपने गोल्स को अलाइन करके चलें कि मुझे अपने गोल को अट्रैक्टिव रखना है so that my mind has an attraction towards it कि मुझे ये कार्य करते ही चलना है, तो कोई भी गोल को अट्रैक्टिव बनाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसके बहुत से तरीके हो सकते हैं, जैसे छोटे-छोटे हिस्सों में उसको बांट लीजिए। मान लीजिए आप ब्लॉगिंग कर रहे हैं या करना चाहते हैं, एग्जाम्पल ले लेते हैं, ब्लॉगिंग में पोस्ट लिख रहे हैं तो 500 शब्द लिखिए, फिर ब्रेक ले लीजिए। ब्रेक में गार्डन में वॉक कर सकते हैं, म्यूज़िक सुन सकते हैं, ऐसी कोई भी चीज़ जो आपको अच्छा महसूस करवाए वो कर सकते हैं, और फिर वापस आएँ, फिर 500 शब्द फिर लिखें। ऐसा करके आप छोटे-छोटे गोल्स बनाएं, उन्हें अट्रैक्टिव रखें, अपने आप को लास्ट में एक रिवॉर्ड देके उसको अट्रैक्टिव रख सकते हैं किसी भी तरह। नेक्स्ट आता है ईजी। गोल को अचीव करना इजी बना ले, बिकॉज़ क्या होता है जब हम स्टार्टिंग में कोई हैबिट छोड़ने या अपनाने की शुरुआत करते हैं तो हम अनअचीवेबल गोल्स जब रख लेते हैं तो पहली दूसरी बार में ही जब गोल अचीव नहीं होता तो हम डिमोटिवेट हो जाते हैं और ऑल एंड ऑल वो काम करना ही छोड़ देते हैं, जो कि हमें बिल्कुल नहीं करना। जब हम छोटे अचीवेबल गोल्स रखते हैं और जब उनको अचीव कर लेते हैं तो जो हमारे अंदर खुशी का जो संचार होता है वो हमें नेक्स्ट गोल पर जाने का मोटिवेशन देता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है सेटिस्फाइंग। गोल से आपको सेटिस्फैक्शन मिलती रहनी चाहिए, because once you get satisfied you will run after that feeling of content, and when you will run after that feeling of content you will keep on going to achieve those goals over and over again. तो आपको किसी भी कार्य करने के पश्चात ऐसी अनुभूति होनी चाहिए कि आपका मन तृप्त हो जाए, आपको संतुष्टि मिले, तभी आप वो कार्य बार-बार करेंगे। थर्ड चीज़ आती है कि लंबे समय तक एक हैबिट को कैसे जारी रखें, टाइम एंड प्लेस। दोस्तों, अगर किसी भी गोल को पाना है तो अच्छी हैबिट बनाने के लिए दो काम ज़रूर करने पड़ेंगे। पहला, उसे करने का समय निश्चित कर लीजिए ताकि आप रोज़ एक ही समय पर वो कार्य करें। दूसरा, कहाँ करेंगे वो भी डिसाइड कर लीजिए कि मुझे रोज़ एक घंटे ये अखबार पढ़ना है तो इसी समय पर अखबार आ जाता है तो उसके थोड़ा टाइम बाद मुझे ये अखबार पढ़ना है और इसी पर्टिकुलर प्लेस पर पढ़ना है सो that जब भी वो समय आए, जब भी वो स्थान पर जाने की बारी आए, आप अपना अखबार उठाएँ उस समय पर और उस स्थान पर पहुँच जाएँ। पहली चीज़ आपने समय नोट किया, आपने दिमाग को बताया कि अभी ये पढ़ना है, फिर आप स्थान पर भी पहुँच गए अखबार के साथ, तो अब आप जब आ ही गए हैं तो you will start doing that work, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि टाइनी हैबिट्स का जो कंपाउंड इफेक्ट है, छोटी छोटी आदतों का कंपाउंड इफेक्ट। अगर बहुत सारी छोटी आदतें हम बना लें तो इससे आपको दुगना तिगना चौगना फ़ायदा भी मिलता है। जैसे हर दिन पंद्रह मिनट हमने एक्सरसाइज करी, हर दिन दस बीस मिनट किताब पढ़ी, हर दिन तीस मिनट ब्लॉग पोस्ट लिखे, ऐसी छोटी छोटी बहुत सारी आदतें बना ली तो at the end of one month हम रियलाइज़ करेंगे कि हमने अपने जीवन में छोटी छोटी चीज़ों को करके ही हैबिट्स इंकलकेट कर ली हैं। टाइम हम विद टाइम इंक्रीज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है कि हैबिट्स से अपनी आइडेंटिटी हम कैसे बदल सकते हैं। क्या आपको लोग लेज़ी बोलते हैं या चेन स्मोकर बोलते हैं या निकम्मा बोलते हैं? लोगों की नज़र में आपकी आइडेंटिटी क्या है? अगर सच में आप में कोई बुरी आदत है तो लोग उसे आपकी आइडेंटिटी बना देते हैं, ऐसा समझते हैं कि ये तो इसकी पहचान ही है, ये तो ऐसा ही है, एक धारणा बना लेते हैं। आपकी पीठ पीछे आपका वही नाम होता है, इसके लिए आपकी निंदा भी की जाती है। लेकिन आप बड़ी सरलता से अपनी आइडेंटिटी को आज भी बदल सकते हैं। आप बुरी आदतों को अच्छी आदतों से रिप्लेस कर दीजिए और जब लोग देखेंगे कि जिस नाम से वे आपको पुकारते हैं वो तो आपके बारे में बिल्कुल भी सही नहीं पहचान देता, तो वो अपने आप ही आपकी आइडेंटिटी बिना कुछ कहे औरों के नज़रों में चेंज कर देगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि आपका एनवायरनमेंट मैटर करता है और कैसे मैटर करता है। आप कहाँ उठते बैठते हैं इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव आपके दिमाग पर पड़ता है, आपकी सोच विचार पर, पर पड़ता है। अगर हम स्मोकिंग वाले फ्रेंड्स के साथ उठेंगे बैठेंगे तो हम स्मोकिंग करना सीख जाएंगे। अगर हम अच्छी संगत के लोगों के साथ रहेंगे तो हम अच्छी आदतें सीखेंगे, ठीक है। उसी तरह से इसी चीज़ को ध्यान रखते हुए हमें अपनी कंपनी को डिसाइड करना है कि who are the people we stay with, who are the people we spend time with. Next आता है सेल्फ कंट्रोल करना सीखें। इस बुक में लेखक कहते हैं कि बुरी आदतों से बचने के लिए सेल्फ कंट्रोल बढ़ाने की बहुत ज़रूरत है। अच्छी आदतों को पालने के लिए भी सेल्फ कंट्रोल बढ़ाने की बहुत ज़रूरत है। जैसे स्मोकिंग अगर छोड़नी है तो आज ही सिगरेट के पैकेट को लात मारिए और बाहर फेंक दीजिए, डस्टबिन में डालिए, सिगरेट्स को कुचल दीजिए, जला दीजिए, वॉटएवर।
लेकिन आज ही वो कार्य कीजिए। जब भी बुरी आदत के ख्याल आए तो उसको किसी अच्छी चीज़ से रिप्लेस कर दीजिए ताकि वो थॉट ही आपके माइंड से डिस्कार्ड हो जाए। ठीक है? नेक्स्ट आता है कि फैमिली और फ्रेंड्स का रोल और किस तरह का रोल। हैबिट्स डलवाने में हमारे आसपास के करीबी लोगों का बहुत बड़ा महत्व होता है। अगर आपकी फैमिली के लोग पाँच बजे उठते हैं तो उस पाँच बजे की हलचल की वजह से आप भी पाँच बजे उठने लग जाएंगे। अगर लोग लेट तक सोते हैं तो आप भी लेट तक सोएंगे। ऐसे ही फ्रेंड्स का रोल भी ऐसे ही है। अगर आपके क्लास के बच्चे सिलेबस टाइम पर कंप्लीट करते हैं तो आपको भी वही लगेगा कि ये एक नॉर्म है और इसी तरह से मुझे काम करना है। अगर वो लेट लतीफ़ी करते हैं तो आप सोचते हैं इनका तो कुछ बिगड़ नहीं रहा, मेरा भी क्या बिगड़ेगा। नेक्स्ट आता है कि बेशक धीरे धीरे चलें लेकिन हमेशा निरंतर चलते रहें, रत निरंतर प्रयासरत रहें। Consistency is what will make the difference. जैसे कि किसी मंजिल तक हमें पहुंचना है तो धीरे धीरे अगर हम एक एक कदम भी बढ़ाते रहेंगे, कछुए की चाल भी चलते रहेंगे तो भी पहुंच जाएंगे। परंतु दस मीटर भागे खरगोश की तरह सो गए, फिर दस मिनट तक सोते रहे, फिर दस मीटर भागे, फिर फिर सो गए। इस प्रकार तो ना तो गोल की प्राप्ति होगी, ना उस गोल को प्राप्त करने के बाद संतुष्टि होगी। आज का इंसान जब देखो भागा रहता है, किसी से आराम और प्यार से बात करने तक की फुर्सत नहीं है। लेकिन लालच की ये दौड़ कभी ख़त्म नहीं होती। गाड़ी आ जाती है तो बंगला लेने के लिए दौड़ते हैं, बंगला आ जाता है तो बैंक बैलेंस चाहिए, बैंक बैलेंस आ जाएगा तो प्रॉपर्टी की दौड़ शुरू हो जाती है। ये सब ज़रूर हासिल करना चाहिए, लेकिन आराम आराम से, न कि चौबीस घंटे भागम भाग मचाकर। अपनी फैमिली और फ्रेंड्स को समय देना चाहिए, उन्हें हेल्प चाहिए तो उन्हें हेल्प करनी चाहिए। लाइफ को पूर्णतः इंजॉय भी करना चाहिए ताकि हर दिन प्रतिदिन वही कार्य करने के लिए हमें नई ऊर्जा का जो है संचार हमारे अंदर होते रहे। इसलिए कोई भी गोल पाना हो तो उसकी हैबिट डालिए और धीरे धीरे उसकी तरफ आगे बढ़िए। याद रखिए, पहली सीढ़ी से सबसे ऊपर वाली सीढ़ी तक एक ही छलांग में आप नहीं पहुंच सकते। हाँ, आप एक के बाद एक सीढ़ी छोड़ सकते हैं, बट वो भी तब जब आपका सांस नॉर्मली चढ़ने में न फूलता हो। ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट आता है कि the law and least effort. अपने गोल को जल्दी अचीव करने के लिए ऐसा सिस्टम बनाना चाहिए जिससे कम से कम एफर्ट लगे स्टार्टिंग के लिए। इसका मतलब ये नहीं कि गलत शॉर्टकट ढूंढना है, नहीं। अगर किसी काम को करने में तीन सही रास्ते हैं तो आपके सबसे कम एफर्ट वाला रास्ता चुनना चाहिए। अगेन शॉर्टकट नहीं। अगर आप कोई बिजनेस लगाना चाहते हैं तो पहले ये मत सोचिए कि मैं हर चीज़ खरीद लेता हूँ, मार्केटिंग, फाइनेंस, सेल्स, डिस्ट्रीब्यूशन आदि, फिर शुरू करूँगा। ऐसे तो सालों वेस्ट हो जाएंगे। पहले आप स्टार्ट कीजिए, फिर धीरे धीरे सब चीज़ों को इनकॉर्पोरेट करते रहिए। ठीक है, ऐसे ही कोई भी चीज़ आप शुरू करते हैं तो धीरे धीरे उसमें रिसोर्सेज लगाइए, धीरे धीरे उसको विस्तार रूप देना शुरू कीजिए। एकदम से ही नहीं कि बस अभी तो इकट्ठा होगा, उससे पहले तो शुरू ही नहीं करूँगा। जब शुरू किया तभी बेहतर, लेकिन उसको धीरे धीरे आगे बढ़ाते जाइए। नेक्स्ट आता है कि काम जल्दी निपटाने का टू मिनट रूल। दोस्तों, कई बार हम सोचते हैं कि इस काम को बाद में कर लूँगा, लेकिन कितनी बार हम उस काम को भूल जाते हैं और कई बार तो करते ही नहीं है। फिर एंड मोमेंट पे आ जाता है, अरे आज तो डेडलाइन थी और असाइनमेंट देना था, अरे आज तो बॉस ने बोला था कि ये फाइल इतने बजे पहुंच ही जानी चाहिए, परंतु वो तो पहुंच ही नहीं होती। धीरे धीरे करते लास्ट डेट कब निकल जाती है पता ही नहीं लगता। इसलिए काम को उसी समय करने की आदत डालें। इसके लिए लेखक ने दो मिनट का रूल दिया है। वो है कि जैसे ही कोई काम मिले आप उसे दो मिनट में निपटाने की कोशिश करें। ब्रेन को बोले इस काम को दो मिनट दो। अब चाहे वो काम दो घंटे का भी होगा ना, आप अगर उसको दो मिनट देना शुरू कर देंगे तो वो काम दो मिनट होते होते आपको लगेगा अरे यार अब तो काम में लग ही गए हैं और इम्पोर्टेंट काम है, कर लेना चाहिए। ठीक है, एक्सरसाइज का मन ना हो तो ब्रेन को बोले चलो दो मिनट कर लो। बहुत से काम दो मिनट में नहीं होंगे, लेकिन जो ब्रेन है वो मोटिव मोटिवेट होगा इस चीज़ से ज़रूर, क्योंकि जब आप किसी काम को दो मिनट करते हो तो फिर पंद्रह मिनट के करने के लिए भी ऐसा ही होता है, अब लग तो गए हैं कर ही लेते हैं। ठीक है, तो दो मिनट रूल आप अभी भी लगा सकते हैं। जैसे कि दो मिनट अभी लगाइए और सोचिए कि आज मुझे वीडियो को पॉज करके और सोचिए कि आज मुझे ये ये पर्टिकुलर पर्टिकुलर चीज़ें करनी है, फिर वीडियो को रिवाइंड कीजिए और देखिए। लाइफ चेंजिंग किताबों की जो बुक समरी है वो हम अपने चैनल पर अक्सर लेकर आते रहते हैं। अगर इस बुक समरी से आपको किसी भी तरह की हेल्प हुई हो तो अगली वीडियो देखिएगा और।